गुड मॉर्निंग विद्यार्थियों। आज विद्यार्थियों क्लास टेंथ का chapter fifth print culture and the modern world ये करेंगे विद्यार्थियों। चैप्टर फिफ्थ बच्चों, क्लास टेंथ। अब समझने के बाद बच्चों ये कि भी प्रिंट कहे के प्रेस, बस सिंपल बात, ठीक है। जो भी प्रेस में प्रिंट होता है, आपकी बुक है, न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर्स, ठीक है ना, कार्टून बच्चों, कार्टून जो बुक आती है, कैरिकेचर है, ठीक है ना, या कोई नावल है, या कोई जो रिलीजियस बुक है, कोई भी बुक है किसी प्रकार की भी रिलीजियस बुक या कोई वल्गर बुक, बुक्स, ठीक है ना, कुछ भी मान लीजिए, सब कुछ तो प्रेस है, सब कुछ तो प्रिंट है, ये बात भी हम सभी जानते हैं। लेकिन बात यह कि भाई पहले क्या था, पहले तो printing press नहीं थी, क्योंकि विद्यार्थियों जो printing press आई वो Gutenberg से आई 1446 ईस्वी कि भी 1440 में इसने कुछ किया, इन्वेंशन स्टार्ट थी, फिर 46, कुछ 48, इस प्रकार है कि इस आदमी ने सबसे पहले बाइबल को प्रिंट किया, 180 कॉपीज, और उसमें 3 साल लगे। क्लियर? लेकिन हम देखते हैं कि भी शुरू में, फिर उसके बाद कोकोस्टन आ जाते हैं। ये कोकोस्टन इंग्लैंड के थे, ये बाद के, इसके थोड़े बाद के। फिर इसने जो printing press थी इसने इंप्रूवमेंट किया, ठीक है। लेकिन बात आई कि बच्चों सबसे पहले तो पेपर चाहिए हमारे को, लून, ये आदमी थे तसाई लून। कब किया पेपर इन्वेंशन इनने? 105 ईस्वी में, AD में इन्होंने तब किया। जो printing press है ये मान लीजिए भी चाइना, यहां से शुरुआत बच्चों। चाइना ने इसके साथ जो पेपर किया और एक कंपास किया और उसके साथ, अ, फिर और भी चीजें की उसने, बारूद भी उन्होंने किया है, चाइना ने किया है इन्वेंशन, ठीक है। 594 AD में। अब इसमें जो लकड़ी है वुड ब्लॉक, वुड ब्लॉक्स, इनसे वो करते थे छपाई, क्लियर, इनसे छपाई करते थे। और वुड ब्लॉक से छपाई करके, वुड ब्लॉक का मतलब ये विद्यार्थियों स्टूडेंट्स कि भाई ये मान लो पेज है, जो पेज बनाए गए थे तसाइलून के द्वारा, वो जो पेड़ थे उनकी जो रेशे थे वे थे, उसके साथ और भी कुछ चीजें, फिर उसकी लुगदी बनाई, लुगदी बना के फिर उसको पीटा गया, मिला गया अच्छी तरह, फिर पेज बना था। ये बात भी थी, ठीक है। तो ये मान लीजिए जो वुड ब्लॉक है, ये पेज है, ये वुड ब्लॉक है। अब इस पे अक्षर छुपा है वन ए बी सी, अब इसके ऊपर उसको करनी है, ठीक है ना, इसको इसके ऊपर लगाना है जोर से, फिर प्रिंट बनोगा, ये हुआ था। अब इसके साथ फिर यहां से ये चाइना से बुद्धिस्ट जो मोंक थे, बुद्धिस्ट मोंक, ये बच्चों जापान ले गए, ये कोरिया ले गए 1668-70 में यहां ले गए इसी लिखाई को, वुड ब्लॉक की को, ठीक है, वुड ब्लॉक की लिखाई को सिस्टम जो थी सिस्टम उसको वहां ले गए, ठीक है। अब उसके बाद फिर दूसरी जगह गई है, दूसरी जगह फिर गए, तो इन्होंने फिर जापान है जो, इसने किताब भी लिखी उसी के उस पे आधार पे कि जो छापी यहां से। फिर इसमें यहां पे चाइना में मार्को पोलो आए, मार्को पोलो थर्टीन सेंचुरी में। ये कहाँ के थे? इटली के। ये इटली से आए तो चाइना, और चाइना से आकर के ये फिर वापस इटली गए, और इटली से जाकर के फिर यहाँ इसने जो वुड ब्लॉक का जो सिस्टम था जो प्रिंट करने का, फिर उसको किया, वो टेक्निक अपने साथ ले गए, ठीक है। जो जापान था जो उसने किया, तो जापान ने बुद्धिस्ट किताब का जो नाम है बुद्धिस्ट डायमंड सूत्रा, ये किताब छापी इन्होंने, चाहे इसने जापानीज थे, ठीक है, ये छापी बच्चों। अब ये ध्यान रहे बात कि जो चाइना है वो काफी चीजों में अग्रणी रहा है, इन्वेंटरी रहा है। क्यों चाइना से यहां पे मसाले जाते थे, स्पाइसेस ये जाते थे, यहां से सिल्क जाता था, तो संपर्क तो पहले ही था, जो सिल्क रूट था वहीं से। तो इसलिए जो कागज है, कागज ये ध्यान रखिए, भारत में की बात भी करें हम तो कागज यहां से चाइना और चाइना से बच्चों यूरोप और यूरोप से फिर India, इस प्रकार आया है। इसी प्रकार printing press भी इसी प्रकार आई है, ठीक है। तो ये हुआ बच्चों, संपर्क पहले से था लेकिन समय के अनुसार जो प्रोग्रेस होनी चाहिए थी वो बाद में हुई। ये भी होता है कि भाई यहां से वुड ब्लॉक से शुरू हुआ कि हाथ से बनाते थे, लकड़ी के जो गुटके होते थे उनसे छापते थे, जैसे कपड़े के ऊपर पहले जो कारीगर थे, बुनकर थे, वो रंग छापते थे, ये था। अब उसके बाद Gutenberg हुए जर्मनी के, हाँ, तो इन्हें printing press बनाई, printing press बनाई, जो बाइबल छापी तो बाइबल सभी के सभी, क्योंकि लकड़ी के गुटके थे ना, उनको फिट करना पड़ता था, और फिट करने के बाद मान लो ये बाइबल है, हाँ, तो इसके फिर चारों तरफ या दो तरफ फिर इन्होंने जो कैलीग्राफिस्ट थे उनसे चित्र बनवाए या कुछ बेल बूटे बनवाए, ये भी हुआ। इसलिए 180 जो कॉपीज थी ये सारी की सारी अलग प्रिंटिंग थी इन सभी की, क्योंकि आधुनिक समय वाली बात नहीं थी कि भी एक समान सभी का होना है। एक समान इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि लकड़ी के जो गुटके थे उनसे प्रिंटिंग करनी पड़ती थी। तो ये हुआ विद्यार्थियों इसके संदर्भ में कि भाई लकड़ी की जो प्रेस थी, गुटके थे, उनसे प्रिंटिंग होने के बाद फिर पॉसिबल नहीं था कि भाई सारी की सारी जो लिखाई है वो एक समान आए, वो ऐसा नहीं हो पाया, ठीक है। तो प्रिंटिंग जो प्रेस है, बेसिक जो बात है कि बच्चों ये सब कुछ है, बुक्स है हर एक प्रकार की, न्यूज़पेपर है, कार्टून है, कैरिकेचर है, नावल्स है, रिलीजियस बुक है, वल्गर बुक्स है, और जो दूसरी कुछ भी बुक मान लीजिए वो सब कुछ इसमें है, ठीक है। तो ये रहा कि भाई इसमें हर एक प्रकार की चीजें आती, जैसे मान लीजिए कोई भी गवर्नमेंट है, अब तो कोई भी गवर्नमेंट है तो उसके खिलाफ जो बात लिखेंगे, उसके पक्ष में जो बात लिखेंगे न्यूज़पेपर्स में लिखेंगे। अब न्यूज़पेपर ये सरकार जो सॉरी printing press से छप करके जनता के बीच गया, सुबह सुबह सबने पढ़ा कि भी उस सरकार ने, उस देश ने ये कर दिया, हमने जो रूस के और यूक्रेन के युद्ध के बारे में पता चला, तो समाचार पत्र भी एक माध्यम है इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के साथ साथ। तो इस प्रकार हुआ विद्यार्थियों, तो इस प्रकार इसका उत्थान हुआ कि भाई जो थे पेपर बनाया सबसे पहले तसाई लुन ने बनाया था। फिर चाइना में यह हुआ कि जो कंपटीशन आया, मेरिटोक्रेसी जो चली चाइना में, किस समय में चली, एक तो सुई और तांग वंश में। ये जो आया था ये हान वंश में आया था, हान डायनेस्टी, ये इस समय हुआ था पेपर का आविष्कार हान डायनेस्टी के टाइम में, ठीक है। और जो ये printing press जो ये चली इस समय में, जो कागज का ज्यादा वो हुआ, तो ये चला एक तो सुई और एक तांग, सुई डायनेस्टी बच्चों और तांग डायनेस्टी, इनके समय में होता है। सबसे पहले वर्ल्ड के अंदर 605 ईस्वी में जो कंपटीशन के पेपर लिखे गए वो पहला चाइना विश्व में। इससे पहले कभी भी कंपटीशन का टेस्ट नहीं रखा गया किसी भी सरकार ने, किसी भी राजा ने कि भी हम टैलेंट के अनुसार उसकी भर्ती करेंगे, ये ऐसा नहीं हुआ। तो चाइना is the और was the first country who inducted their employee through competitive examination. China पहला आदमी है, पहला देश है, ठीक है। तो ये हुआ विद्यार्थियों। तो उसके बाद फिर ये हुआ Gutenberg आया, Gutenberg के बाद फिर printing press ने एक तरह से तहलका मचा दिया। इसको साफ कर दो एक बार, ये जो बेसिक बात थी वो पता ही बच्चों, बतानी सारी बेसिक है मेरे को कि भी जो printing press है इसका मतलब यह भी जो भी हम बुक पढ़ते हैं वो सब कुछ प्रिंटिंग उससे है, प्रेस के माध्यम से आती है, ठीक है। अब इसके साथ फिर ये घटनाक्रम हुआ कि अमेरिका के थे रिचर्ड, अमेरिका के जो रिचर्ड नाम के आदमी थे, उन्होंने प्रिंटिंग जो प्रेस थी उसमें और इंप्रूवमेंट कर दिया। उन्होंने एक साथ कई कई पेज मतलब बहुत स्पीडली निकालने की टेक्निक ढूंढ दी, और उसके बाद फिर ऑफसेट जो प्रेस थी वो भी आ गई, जो एक साथ जो छह प्रकार के जो कलर है एक पेज के ऊपर कर सकते थे, प्रिंट कर सकते थे। ये हुआ। अब जो मोटी बातें हैं ये देखिए आप, कुछ भी कोई भी बुक्स है, बुक्स मैगजीन्स, न्यूज़पेपर, ये सब मान लीजिए, एटसेट्रा, ये सभी हर एक में इनकी वैरायटी अलग अलग है। हाँ, तो ये मान लीजिए Gutenberg हुआ। Gutenberg के बाद ओ रिचार्ड, ये यूएसए के थे, न्यूयॉर्क, ठीक है, न्यूयॉर्क, इन्होंने मशीन बना दी जो बहुत स्पीडली काम करती थी, जो एक घंटे में हजारों पेज निकाल दे। फिर जो ऑफसेट प्रेस थी ये आ गई, ये आ गई offset press, colour lithographic printing press, lithographic colour, ये हो गए। अब ये जो प्रेस है, अब इसका जो रोल है जैसे आधुनिक समय में है, ये पहले भी रहा। प्रेस ने बच्चों जो रिलीजन है उसके खिलाफ काम किया, धर्म, इसके लिए। अब जो धर्म है, जैसे बाइबल छपी, हाँ, तो पहले तो बाइबल के बारे में यह था कि एक वर्ग पढ़ता था, जैसे भारत में है, भारत में था, है नहीं, था पहले कि भी केवल जो ब्राह्मण जो वर्ण है उसका अधिकार था, जो धर्म धार्मिक जो ग्रंथ है उनको पढ़ने का, पढ़ाने का उनका अधिकार था। अब उसके बाद बाइबल के दूसरी भाषाओं में ट्रांसलेशन हुई, ये भी हुई। ये ट्रांसलेशन हुई तो जनता तक बात पहुंची, और जनता तक बात पहुंची तो ये देखिए कि भाई सेवनटीन सेंचुरी में सिक्सटी टू एट्टी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो पढ़ी लिखी हो गई, कुछ देशों में, सभी में नहीं, कुछ देशों में यहां तक हो गई, क्योंकि यहां पे अब स्कूल खुल गए, अब कॉलेज खुल गए, यूनिवर्सिटी थी वे खुल गई, यूनिवर्सिटीज ये खुल गए विद्यार्थियों। अब इनसे पढ़ने से तो ये कि लिटरेसी रेट बढ़ी ना, अब लिटरेसी रेट बढ़ी तो आदमी ने फिर बाइबल ही पढ़ी। अब बाइबल पढ़ी तो फिर बाइबल के बारे में जान करके आदमियों की जो मनसा थी जो पहले वाली, अब वैसी नहीं रही धार्मिक भावना। जैसे जिसमें एक मैकेनियो है, मैकेनियो, से, सेडलिनो, सेडिलो, ये इनने बाइबल का अनुवाद अपने अनुसार जनता में कर दिया मैकेनियो ने। अब इन्होंने अपने अनुसार किया तो जो पोप है इसने कहा कि नहीं भाई गलत कर रहे हो, इसलिए इनको बुला भी गया और इनको छोड़ भी दिया गया दो बार। फिर लास्ट में जो इनके खिलाफ एक्विजिशन हुआ, ये हुआ, उसके तहत इनको दोषी पाया गया और फिर इनकी फांसी दे दी गई। एक बात। दूसरे मार्टिन लूथर, ये कहां के थे बच्चों? ये जर्मनी के थे। और ये शुरू से इनकी इच्छा थी इनके फादर की कि मेरा बेटा डॉक्टर बने, लेकिन इनकी इच्छा थी कि मैं धर्म जो है उससे बंधा रहूं और धार्मिक आदमी बनूं, पादरी बनूं, इस प्रकार की बात रही। इसके मन में बहुत बड़ी भावना थी, एक श्रद्धा विश्वास थी मार्टिन लूथर के में, जर्मनी के उसमें। तो ये आदमी ये करता कि भाई ये रोम जाता है पोप के पास देखने में किस प्रकार धार्मिक वो है। हाँ, तो वहां जाके देखता कि नहीं, पोप ने तो नाजायज कई शादियां कर रखी है, उनके बच्चे भी है काफी, और जुआ खेलता है, दूसरे जो काम है गलत वो भी करता है, इसलिए इसकी श्रद्धा विश्वास खत्म हो गया मार्टिन लूथर का। ये मार्टिन लूथर का खत्म हुआ तो टीथे नाम का एक कर जाता है पोप को, टीथ या टीथे। अब इसका भी विरोध किया इसने कि ना नहीं जाना चाहिए। इसने कहा था कि भाई नहीं, जो भगवान है, जो Church है, अगर उसमें कोई आता है और भाई पोप उसको माफ करता है तो फिर माफ है, इस प्रकार की बात थी। फिर एक Church भी बननी थी और इसमें टेटजल में, और उसके साथ साथ ये बात भी थी कि विद्यार्थियों पोप ने ये कर दिया कि क्षमापत्र ये निकाल दिया पैसा इकट्ठा करने के लिए, धन का इकट्ठा करने के लिए, ठीक है। ये क्षमापत्र जो ये निकाले, क्षमापत्र का मतलब ये था कि भी किसी ने किसी झगड़ा कर दिया या किसी ने किसी को मारा या हत्या की या और कोई जुर्म कर दिया, उसी के अनुसार ये लेटर खरीद लो। ये पोप ने जारी कर दिए। किसने जारी किए? पोप ने। अब इसको लेकर के ये नाराज हो गया, उसने कहा कि नहीं, अगर किसी ने किसी आदमी हत्या कर दी और ये कहा भाई झगड़ा कर दिया दस रुपए में और मार दिया तो सौ रुपए में, और भाई हत्या कर दी तो पांच सौ रुपए में, इनने कहा ये गलत है।
कि फिर आपको किसी भी कोर्ट में केस नहीं चलेगा। तो इसने कहा कि ये सब गलत है और इसने एक पिचावन थीसिस लिख दी, ये लिख दी। अब थीसिस लिख दी और जो जर्मनी के एक चर्च है उसके दरवाजे पे टांग दी और ये कहा कि भाई ये माफ करने वाला कौन है पोप। अगर हम खुद गॉड से पश्चाताप कर दे, रिपेंट कर दे कि भगवान अल्लाह और गॉड मेरे से गलती हुई है, आगे से ऐसा नहीं होगा, तो हमने आत्मा से मान ली गलती, हम आगे गलती नहीं करेंगे। इसने कहा। इसके कारण पोप इसके खिलाफ हो गया। सेक्सनी के जो सम्राट थे वो इसके पक्ष में थे, जो रोम सम्राट था जॉर्ज पंचम वो चर्च के पक्ष में थे। लेकिन फिर लास्ट में जाके ये होता कि इसका जो विरोध रहा, इसका जो पक्ष रहा वो ज्यादा मजबूत रहा और एक प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट धर्म उसकी स्थापना हुई। जिंगली थे, काल्विन थे दूसरे देशों में, फ्रांस में, स्विट्जरलैंड में और दूसरे देशों में भी उन्होंने भी किया था पोप के खिलाफ। तो इस प्रकार ये छपने के बाद ही, प्रिंट के बाद ही ये बात बन पाई। तो विद्यार्थियों इस प्रकार सभी का विरोध होने लग गया जो एक अपने आप को विशेषाधिकार, प्रिविलेज्ड क्लास मानती थी, चाहे उसमें पोप हो, चाहे Feudal Lord हो, चाहे किंग हो, क्योंकि माध्यम क्या था, मीडियम क्या था, मीडियम बुक थी, मैगजीन्स थी, न्यूज़पेपर थे, ये थे। इसी प्रकार जो आंदोलन चला बाद में फिर ये सब जगह घूम गया, जिसमें बच्चों के लिए भी किताबें छपी, महिलाओं के लिए भी किताबें छपी और उसके साथ साथ जो लेबर क्लास थी उसके लिए भी किताबें छपी। जैसे महिलाओं के लिए किताब जो महिला चिल्ड्रंस लेबरर थे ये जेन अगस्ता, अगस्टिन, इसने वो किया, ठीक है। तो उसके साथ साथ ये हुआ कि जो ब्रांड सिस्टर थी, ब्रांड सिस्टर, इन्होंने किया, ब्रांड सिस्टर, इन्होंने लिखना शुरू किया महिलाओं के पक्ष में, ये हुआ। इसके साथ ही फिर जॉर्ज इलियट, इन्होंने लिखी, जॉर्ज इलियट इन्होंने लिखी बच्चों। तो कुल मिला के ये होता है कि भाई समाज, इनका मतलब है कि भाई आवाज उठी किसी खिलाफ हो, चाहिए राजतंत्र के खिलाफ हो, चाहे ये पोप है उसके खिलाफ हो, चाहे ये लॉर्ड फ्यूडल जो लॉर्ड्स थे उनके खिलाफ हो, ठीक है ना, या जो फैक्ट्री ओनर है उनके खिलाफ हो, फैक्ट्रीज। लेकिन आवाज उठी समाचार पत्रों के माध्यम से, ये ध्यान रखो बात। जो फ्रांस था तो फ्रांस में तो ये देखिए आप कि भाई अठा 1856 के आसपास जो चिल्ड्रन है उनके लिए एक पब्लिकेशन सेटअप होता है फ्रांस में, और उसके साथ साथ यहाँ पे एक तो रूसो, एक वोल्टेयर, ठीक है, और जो सेबेस्टियन मर्सिए एक ही, ठीक है ना, इन्होंने तो इनके खिलाफ लिखा। वोल्टेयर और रूसो ये तो जो अब रूस की क्रांति थे उसके योद्धा थे, ये राइटर थे। इन्होंने राजा के खिलाफ लिखा, इन्होंने राजा के खिलाफ एक तरह से व्यंग है वो कसा, ठीक है, जनता को इनके खिलाफ किया। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो राजतंत्र था उस Aristocracy थी उसके खिलाफ इनको जगाने में जनता को, रूसो है, वोल्टेयर है, सेबेस्टियन मर्सी है, इनका बहुत बड़ा हाथ है। ये, ये नहीं कि भाई इसी देश में है, ये सभी देशों में हाल था बच्चों, ये हम ये नहीं कह सकते कि भाई यही था। लेकिन रूस की जो, ये फ्रांस की जो क्रांति है ये काफी प्रसिद्ध रही थी। 1789 की जो क्रांति, जो रिवोल्यूशन रही थी वो काफी फेमस रही थी वर्ल्ड में, क्योंकि इसने लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी तीन सिद्धांत प्रमुख दिए थे, और राजतंत्र की खत्म होने की शुरुआत यहीं से होती है। दूसरे देशों में भी यहीं से चले थे आंदोलन कि भी राजतंत्र खत्म होना चाहिए, जनता है वो सर्वोपरि है और पार्लियामेंट उसकी स्थापना होनी चाहिए। ये बात भी यहीं से चली है, ठीक है। जबकि अमेरिका की जो क्रांति थी उसमें भी बहुत कुछ मिला, तो विश्व को प्राचीनतम मेरे ख्याल में और भी है संविधान, उसमें आज तक नहीं बदला गया है और बहुत छोटा संविधान है, एक बात ये भी है, ठीक है। हाँ, तो इस प्रकार इनकी जो विरोध चले इनके माध्यम से चले। अब ये हुआ कि जो दूसरे आदमी थे जैसे सेबेस्टियन इसमें, अब इसके साथ न्यूटन, थॉमस पेन, ये आ गए। दूसरे जो साइंटिस्ट थे या जो लॉजिक वाले जो आदमी थे, साइंटिस्ट थे, सोशोलॉजिस्ट थे और सोशल साइंटिस्ट थे, उन्होंने अपनी बात रखी। और महिलाओं के लिए भी पेनी मैगजीन, मैगजीन ये छपनी शुरू हो गई। जैसे ने Jane Austen, Brand Bronte sisters, George Eliot, इन्होंने इसके पक्ष में लिखा विद्यार्थियों, ठीक है। तो कहने का जो एक कंसेप्ट कहूं मैं, तो कंसेप्ट ये कहती है कि बच्चों बुक छपी की शुरुआत कहां से हुई? चाइना से। किससे चला था? वुड ब्लॉक से, ठीक है ना। किससे चला था विद्यार्थियों? वुड ब्लॉक से। किस पे आकर रुक गया? किसने शुरुआत की थी बाद में फिर चाइना के साथ? जर्मनी के, ठीक है ना, Gutenberg, Gutenberg इन्होंने की थी। बाइबल छपी, उसके बाद अमेरिका के रिचर्ड न्यूयॉर्क के, फिर ऑफसेट printing press, ये चली बातें। अब इनका जो प्रमुख मकसद था वो मकसद ये था कि भी बुक छापना, मैगजीन छापना, न्यूज़पेपर छापना और जो दूसरी प्रकार की किताबें हैं उनको छापना। इसका मतलब ये था कि जो जनता की आवाज है, जनता तक ज्ञान पहुंचाना, जनता की जो आवाज है उसको लोगों तक दूसरे हिस्से में ये पहुंचाना। राजा डिस्पोटिक है, डिस्पोटिक, हाँ, तो इसके खिलाफ भी लिखना, ठीक है ना। ये बात प्रिंटिंग जो प्रेस आई, प्रिंट जो कल्चर आई, उसके बाद शुरू हुई है, जिसकी शुरुआत जैसे बता गई चाइना में सबसे पहले पेपर बना 105 ईस्वी में बना था, 105 में AD में, वहां से बना था। वुड ब्लॉक के जो छापे खाने चले वो भी वहीं से चले थे। Gutenberg है, कोकस्टन है, फिर रिचर्ड है, इन्होंने क्रांति ला दी। फिर स्कूल खुले, कॉलेज खुले, और सोलहवीं शताब्दी में ये देखिए आप कि भी 2 करोड़ बुक छपती है, बुक्स सिक्सटीन सेंचुरी में, और सत्रहवीं में जाकर के 20 करोड़ हो गई है बुक्स, ये इतनी छप गई। इसका मतलब ये हुआ कि जो मार्केट है वो बहुत अच्छी तरह से प्रोग्रेस की उसने, क्योंकि एक तो राइटर हो गया, उसके बाद फिर रीडर भी हो गए। दो वर्ग प्रमुख उभरे, कौन कौन से? एक तो राइटर का और बच्चों दूसरा रीडर का।
ये दो वर्ग उभर गए अब, इसलिए जो स्कूली शिक्षा थी वो भी उभरी। अब स्कूली शिक्षा का मतलब ये हुआ, जब मार्टिन लूथर ने इसके खिलाफ आवाज उठाई, उठाई तो लॉजिक के ऊपर आधारित, जिसमें मैथ, साइंस, नेचुरल साइंस के साथ साथ, ठीक है ना, ये साइंस, नेचुरल साइंस और सोशल साइंस के साथ साथ ये सब्जेक्ट आ गए। जब ये सब्जेक्ट आए तो दुनिया में एक तरह से क्रांति हुई, और क्रांति का जो आगाज था वो printing press के जरिए जो पंद्रहवीं शताब्दी में रेनेसां का पीरियड था उसके साथ पैरेलल चले, जिसमें फ्यूडलिज्म का जो किला था वो ढह गया था, रिफॉर्मेशन था, पोप था वो भी डाउन हो गया था, एक जो नया धर्म था प्रोटेस्टेंट ये आ गया था, ये लिबरल था कैथोलिक से हट करके, ठीक है, ये बात हुई थी। तो ये सब कुछ किसकी देन है? ये प्रिंटिंग जो प्रेस विद्यार्थियों उसकी देन है, ठीक है। तो साफ करो इसको एक बार, मुश्किल नहीं बच-, बच्चों। सबसे बड़ी बात है printing press कागज चाइना से, printing press चाइना से, लकड़ी के गुटके थे, ब्लॉक थे, उससे छापते थे। उसके बाद Gutenberg, फिर इंग्लैंड, इंग्लैंड के कोकस्टन, फिर अमेरिका के रिचर्ड, ठीक है ना, फिर दूसरे उसमें चली printing press दूसरे देशों में। और उससे ये हुआ कि भाई जो यूरोप है एक ताकत बन गया, और यूरोप ताकत बना तो उसने सारे विश्व में अपना परचम लहराया। और जो दूसरे देश थे विशेष रूप से जिसको हम ये कहें कि भी अफ्रीका महाद्वीप और एशिया महाद्वीप, उसको उन्होंने अपना स्लेव कॉलोनी कुछ भी कहे वो बना लिया, ठीक है ना। नहीं तो जिसकी ने भी आवाज उठाई Church के खिलाफ, चाहे मैक्यो चाहे मैनोक्यो हो, जो भी था, उसको आवाज दबा दी गई। ये होता है। अब इसके बाद ये हुआ कि बच्चों India में भी printing press आई। तो India में जो printing press आई तो सबसे पहले India में कौन आए, कौन आए थे? Portuguese, ठीक है, 1498। और सबसे लास्ट में कौन गए? ये भी Portuguese, 1961, गोवा को छोड़ करके ये गए। तो इन्होंने जो पहली printing press लगाई बच्चों 1556 A.D में यहां पे लगाई, ठीक है, गोवा में। अब गोवा में जो printing press लगी ये किसने लगाई? Portuguese ने। अब इसके साथ साथ ये जो कोंकण भाषा है, कोंकणी और कन्नड़, इवन तमिल भी, मराठी, ठीक है ना, इन भाषाओं में जो printing press की जो छपाई हुई वो सबसे पहले हुई। हिंदी बाद में आती है, नॉर्थ India की भाषा है, लेकिन जो कोस्टल एरिया की जो वेस्टर्न कोस्टल है साउथ, उसकी जो भाषा थी ये भाषा थी। इसलिए यहाँ की जो किताबें छपी, चाहे बाइबल छपी, हाँ, तो सब कुछ इन भाषाओं में सबसे पहले छपा है, उससे पहले नहीं छपा। हिंदी है या उर्दू है उसमें नहीं छपा बच्चों, ये बात भी हुई है, ठीक है। अब जो ये क्रांति चली फिर अब इसके खिलाफ एक टोटल समाज फेज मान ला बच्चों कि social, religious, economic, political and cultural, 3 4 5। अब इसके ऊपर कटाक्ष किया गया शुरू से, ये नहीं है तो वैसे बता रहा हूं मैं, समझा रहा हूं बीच में। अगर printing press के माध्यम से बात चली कि भी discrimination due to the racial, कि ब्लैक एंड व्हाइट इसमें छपा, उसके साथ रिलीजन आधार पे भी क्रिश्चियन वे थे, इंडियन हिंदू या मुस्लिम थे, हमारे को कन्वर्ट करने का प्रयास किया गया, फिर लोगों की भावनाएं कुंठित हुई, तो प्रेस के माध्यम से बात चली, ये हुआ था। इकोनॉमिकली के देश का एक्सप्लॉयटेशन किया, शोषण किया देश का, फिर इसके माध्यम से चली। पॉलिटिकली राजा ये बने, भारत की जनता थी, ये जनता रही, ये उसमें राजा नहीं बन पाए, बड़ी पोस्ट उनके पास थी इसलिए हुआ। कल्चरल जो हमारी जो ट्रेडिशंस थी, नॉर्म्स थी, उसको ढहा गया, उसको डिस्ट्रॉय किया गया, इसलिए फिर उसके खिलाफ बात चली। ये सब कुछ जो हुआ ये printing press के कारण हुआ, ठीक है ना, printing press के कारण हुआ। अगस्टस हिक्की थे जो पहले आदमी जिन्होंने बंगाल गजट नाम का एक वीकली समाचार पत्र न्यूज़पेपर निकाला। शुरू में जो अंग्रेज थे उनका रवैया ठीक था, बाद में जाके उनका रवैया उससे भिन्न हो गया। कहने का तात्पर्य ये विद्यार्थियों के हर तरह से परेशान किया भारत को, इसलिए फिर आवाज उठी। आवाज का जो माध्यम था ये समाचार पत्र थे, printing press थी, ये ध्यान रखो, printing press समाचार पत्र के माध्यम से। जैसे बताया था कि पहला जो, अ, अगस्टस हिक्की थे, तस हिक्की, इन्होंने 1780 में बंगाल गजट ये छापा, ठीक है। फिर इसी नाम से गंगाधर के राजा राममोहन राय, राजा राममोहन राय इनके दोस्त थे गंगाधर, फिर इन्होंने भी इसी नाम से छापा आगे चल के, जबकि बंगाल गजट बंद कर दिया था। उस समय में जो गवर्नर जनरल थे वारन हेस्टिंग, शुरू में ठीक रहे, लेकिन फिर वारन हेस्टिंग ने अगस्त जेम्स अगस्त के ऊपर केस चलाया और printing press थे वो बंद कर दी। शुरू में 1700 लास्ट के ये मान लीजिए 1790 98 के उसके पास से ये फ्री थे। सत्रह सौ अठानवे जो डेट आपके अनुसार कि भाई कोई प्रतिबंध नहीं था, कोई ज्यादा बैन नहीं था, ये रहा था शुरू में तो एक उदारवादी विचार रहा था। लेकिन 1820 में जाके फिर बैन कर दिया, सेंसर कर दी प्रेस, प्रेस को सेंसर, पाबंदी लगाना बच्चों ये कर दी। लेकिन उसके बाद 1853 35 में विलियम बेंटिंक आए, उन्होंने फ्री कर दिया कि भी फ्री कर दो। लेकिन 1857 में जब रिवोल्यूशन हुआ, रिवोल्ट हुआ, तो उसके बाद फिर बंद कर दिया, बैन कर दिया। और 1878 में तो आयरिश जो प्रेस एक्ट था उसके अनुसार ये कर दिया भी वर्नाकुलर, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ये कर दिया विद्यार्थियों। उसकी तर्ज के ऊपर आयरिश प्रेस थी, उसकी तर्ज के ऊपर बंद कर दिया। वर्नाकुलर का मतलब होता है बच्चों देशी भाषा, क्षेत्रीय भाषा वर्नाकुलर का, क्योंकि इनकी इंग्लिश भाषा थी, लेकिन उसके अलावा जो भी भाषा बची वो क्षेत्रीय, जैसे हिंदी है, पंजाबी है, बांग्ला है, तमिल है, तेलुगु है, मराठी है, ठीक है ना, ये सब क्षेत्रीय भाषा है। इसमें ये बंद कर दिया इसके अनुसार कि इसमें नहीं छपेंगे, और छपेंगे तो फिर इंग्लिश में भी तो सबसे पहले जो जो है उसका प्रूफ पहले गवर्नर जनरल या कोई ऑफिस था डिस्ट्रिक्ट में उसके पास भेज जाता था प्रूफ रीडिंग के लिए। अगर वो यस होता तो फिर वो होता था, छपता था, नहीं तो नहीं। अगर किसी ने वायलेशन कर दिया रूल का तो उसकी प्रिंटिंग भी, प्रेस भी, सब कुछ जब्त, ये था, ठीक है। <clears throat> तो इसी प्रकार आगे फिर भारत के संदर्भ में किताब छपी, जैसे राजा राम राय ने कौमुदी महोत्सव छापी, कौमुदी महोत्सव। लेकिन राजा राम राय के विपक्ष में ही जो रूढ़िवादी आदमी थे उन्होंने समाचार चंद्रिका वो छाप दी। राजा राम राय कौन सी थी? कौमुदी महोत्सव, ठीक है। और उसके अपोजिट में कौन सी? समाचार चंद्रिका, ये छपी बच्चों भारत में होने बाद। तुलसीदास, तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी। तो इसका सबसे पहला जो पब्लिकेशन हुआ वो कलकत्ता से हुआ। पहली बार जो छपी किताब कलकत्ता से 1810 में यहां से छपी है। इसके साथ साथ फिर जो दूसरी जो किताबें थी वो भी छपनी शुरू हो गई थी। और महिला जो आंदोलन था उसमें प्रमुख रहा जो पंडित रमाबाई, ठीक है, ताराबाई शिंदे, राम चड्ढा और खालसा पंथ। राम चड्ढा ने तो जो किताब लिखी और इन्हें दूसरों ने जो किताब लिखी वो इसके ऊपर आधारित थी कि भी नहीं, महिलाओं को कैसे आज्ञाकारी बना जाए। स्त्री धर्म विचार, ये नाम था पुस्तक का, स्त्री धर्म विचार, कि भी महिला को किस प्रकार से आज्ञाकारी बना जाए। ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना ये लिखी थी। इसने पहली थी एक तरह से बुक किताब है फेमिनिज्म के बाद, फेमिनिस्ट जो किताब थी ये पहली किताब थी। और उसके बाद जो रमाबाई थी, स्त्री धर्म नीति ये थी। और खालसा पंथ भी ऐसे ही चाह रहा था कि महिलाएं कैसे ओबिडेंट फेथफुल किस प्रकार हो। तो इन महिलाओं ने आवाज उठाई। जैसे बताना बच्चों ये क्या था कि भी आवाज उठाना, ठीक है, ज्ञान की बात, तर्क की बात, विवेक की बात, विज्ञान की बात, ये सब प्रेस के माध्यम से फैली जनता में। कभी हम सोचो कि धर्म से माध्यम से फैली, धर्म के माध्यम से बच्चों एकदम बिल्कुल निराधार बात है। किसी भी धर्म ने, जहां तक मेरी जानकारी है, उसने ये नहीं कहा कि भी सभी इक्वल है, किसी ने नहीं कहा, ये बिल्कुल सत्य है। तो महिलाओं के प्रति तो सभी ने एक दुमहिया सा व्यवहार किया है कि उनको पढ़ने नहीं दिया। पंडित रमाबाई थी, उसने तो ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था, यह हकीकत है।
और जो ताराबाई शिंदे है, उनने पहला एक तरह से नावल लिखा, फेमिनिस्ट नावल, ये कहा गया। तो ये सब कुछ जो देन है ये प्रेस के माध्यम से है, जो आदमियों तक बात पहुँची, ये थे। तो इसी प्रकार जो काशी बाबा थे, ये महिला होगी, कानपुर के, कानपुर मिल मजदूर जो मिल थे उसमें काशी बाबा, उन्होंने आवाज उठाई मजदूरों के शोषण की। किसकी? मजदूर के शोषण की आवाज उठाई इन्होंने बच्चों, ये किया इन्होंने। इसके साथ साथ एक और बेंगलोर के ये मजदूर थे जिन्होंने सुदर्शन जो चक्कर नाम से चला, उसमें फिर सच्ची सच्ची कविताएँ या सच्ची कहानियाँ इस नाम से एक और किया इन्होंने। फिर महिलाओं को रस सुंदरी, रस सुंदरी देवी, ये बंगाल की महिला थी, क्या नाम था? रस सुंदरी देवी, ये बंगाल की महिला थी। इन्होंने पढ़ाई लिखाई की, किचन में की, कैसे की, और आमार जीवन एक किताब लिखी, आमार बंगला भाषा में। तो इसका मतलब ये बच्चों की महिलाएँ घर से बाहर निकलने का प्रयास कर रही हैं, इसका मतलब ये था। एक दूसरी थी कैलाश वासिनी, वो भी पढ़ी लिखी महिला थी, लेकिन कोई स्कूल नहीं गया। Girls were not allowed to attend the school, they were not permitted to go outside. ये बिल्कुल क्लियर है। आज हम चाहे कुछ भी कहते रहे कि नहीं महिलाओं को ये होगा, जबकि जो लिटरेसी रेट है आज भी बिलो या 80% के आसपास होगी भारत की, ठीक है, लेकिन महिलाओं को हम देखते तो कम मिलती है। ये हमारे को पता है भारतीयों को कि महिलाओं के प्रति दो मतलब एक तरह से डुअल पॉलिसी अपनाएगी समाज के द्वारा। हम चाहे बेशक लक्ष्मी कहते रहे उनको, सरस्वती कहते रहे, लेकिन वो सम्मान नहीं मिला, वो आजादी नहीं मिली। अगर वो आजादी वो सम्मान मिलता तो सरकार को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारे की जरूरत नहीं थी विद्यार्थियों। ये बिल्कुल क्लियर बात है। ये तो स्वतंत्रता के बाद की बात है, उससे पहले तो कोई मतलब ही नहीं था। उससे पहले तो हमने ये कह के पल्ला झाड़ लिया कि देश में मुसलमान आ गए थे, कि इसलिए पर्दा प्रथा हुई। लेकिन पर्दा प्रथा के तो मेरे ख्याल में अवशेष अभिज्ञानम शाकुंतलम उसमें मिलते हैं जो गुप्त पीढ़ में है। कालिदास ने लिखा था, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबारी कवि थे वे। हम अपनी कमी को छुपाने के लिए दूसरे के ऊपर हम बुराई मढ़ देते हैं।
चलो महिलाओं की बात मान ली, मजदूरों ने यहां तक कर दिया, जो बेंगलोर के मजदूर थे उन्होंने यहाँ पे इसके माध्यम से ये भी हुआ कि बॉम्बे के मजदूरों से उन्होंने शिक्षा ली और उन्होंने लाइब्रेरी खोल दी बेंगलोर के जो मजदूर थे, ठीक है ना, लाइब्रेरी कि भाई हम पढ़ेंगे लिखेंगे साक्षर होंगे और नशाखोरी इस प्रकार की जो बातें उनके खिलाफ कि पढ़ाई लिखाई जरूरी है। हम महिलाओं के, मैं फिर कह रहा हूं कि महिलाओं के मान लो हमने बात मान ली कि भाई ठीक है कि भी मुसलमान भारत में आए, उसके कारण सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया, ठीक है, मैं सहमत, मान लीजिए बीइंग ए टीचर, एक मॉडरेट होने के नाते मैं सहमत हूं, लेकिन जो मजदूरों के साथ जो जैसे महिला थी इसका आंदोलन चला, फिर मजदूरों का चला, मजदूरों के साथ जो निम्न जाति समझी जाती है उनका भी चला, तो ये इसमें तो कोई लेना देना नहीं था, यहां भी लेना देना नहीं था, यहां तो कोई किसी ने उठा नहीं ले जा रहा था। इसलिए ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले इन्होंने गुलामगिरी किताब लिखी, गुलामगिरी ये किताब लिखी उन्होंने मराठी भाषा में। इनकी पत्नी थी सावित्रीबाई फुले। जैसे सभी जानते कि दलित लड़कियों के लिए स्कूल खोला तो ज्योतिबा फुले ने खुद पढ़ाया अपनी मिसेज को और फिर स्कूल खुलवाया, और उसके जो रास्ते जाते उसके ऊपर कीचड़ फेंका जाता था, पत्थर मारे जाते थे, वो तो किसी ने नहीं रोका। लेकिन मैं कहूंगा कि विद्यार्थियों के भाई ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, जो डिवीजन है सब समाज का, उसी में कहीं ना कहीं छुपा हुआ है सारे गुण और दोष। एक वर्ग, एक वर्ण दूसरे को अपने अधीन लाने का प्रयास कर रहा है। ये था डॉक्टर बी आर अंबेडकर और पेरियार रामास्वामी, इनको जरूरत नहीं थी इसके चलाने की आंदोलन को। जाति प्रथा तो भारत की देन है, ये ईसाइयों की देन नहीं, ये मुसलमानों की देन नहीं है, बुद्धों की देन नहीं, किसी की देन नहीं है। ये तो भारत का एक अभिन्न अंग है, inseparable part of Indian society.
जो एक दीमक की तरह समाज के अंदर खाया। इसलिए जो महिलाएं हैं हाशिए पर रखा, जो मजदूर है शोषण हुआ, निम्न जातियां हैं समझी गई निम्न जातियां, वरना सब बराबर है। जिस समय किसी का एक्सीडेंट होता तो कोई नहीं पूछता कि किसका खून है। जब चाहिए कि खून मिल जाए, कहीं से मिल जाए, चाहे पैसों में मिले। इसलिए मेरा मानना है कि सबसे जो बड़ी बात है वो हम मानव है। अगर सबसे बड़ा धर्म है तो वो मानवता है, ऐसा मेरी सोच है। नहीं तो रस सुंदरी है, ताराबाई शिंदे है, पंडित रमाबाई है, रामचंद्र ने यहां तक लिखा भी कैसे महिलाएं मतलब आज्ञाकारी बने, ये लिखा था। ठीक है, तो कुल मिला के बात ये बच्चों कि भाई जो चैप्टर शुरू हुआ था कि भाई प्रिंट से, ठीक है ना, printing press. अब ये मान लो कि समाज के जो भी मुद्दे हैं, समाज के मुद्दे, ठीक है ना, ये सबके ऊपर जो उंगली उठाई, जो सबको इसने डिस्क्लोज किया, that is press. जी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम था, उसमें भी प्रेस की भूमिका वाज वेरी इंपॉर्टेंट। समाचार पत्र निकले, फोर्टनाइटली निकले, वीकली निकले, मंथली निकले, कुछ भी निकले, फिर डेली उस पर निकले। यहां तक हुआ कि भी जो बंग बाल गंगाधर लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक, तिलक, इनके दो अखबार थे, केसरी और मराठा। जब पंजाब के ऊपर जब अंग्रेजों ने अत्याचार किए तो इन्होंने अपने समाचार पत्र में निकाले थे, इनको फिर जेल कर दी। किसकी आवाज उठाई? देश की। किसके खिलाफ? British हुकूमत के खिलाफ। तो कहने का तात्पर्य ये विद्यार्थियों के जो सब कुछ है, सब चीजों का एक छुटकारा पाने का और सबको एक तरह से डिस्क्लोज करने का, वो प्रेस है। हम किताब पढ़ते हैं वो भी प्रेस में प्रिंट होती है, हम कोई कहानी पढ़ते हैं वो भी उसमें होती है। आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया आ गया, जो मोबाइल है, टीवी है आपके, वो है। लेकिन फिर एक छोटी सी मतलब ब्रीफली स्टोरी कि भाई चाइना समाचार पत्र वो पेपर यहां से है, printing press भी यहां से है लकड़ी के, उसके बाद Gutenberg, ठीक है, फिर कोकस्टन इंग्लैंड के, फिर रिचर्ड अमेरिका के, फिर लाइब्रेरी खुल गई। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में साठ से अस्सी परसेंट कुछ देशों में आदमी लिटरेट हो गए, पॉपुलेशन। पब्लिक लाइब्रेरी बना दी गई सरकारों के द्वारा, ताकि एक पढ़ा लिखा एक सिविलाइज्ड सोसाइटी हो, ये कर दिया गया। लेकिन जब भारत की बात चली तो भारत में हम काफी बैकवर्ड थे।
शिक्षा नहीं थी। अगर शिक्षा थी तो धर्म के अनुसार थी। धर्म यह कहता है कि ब्राह्मण को पढ़ने का और पढ़ाने का अधिकार है। धर्म यह कहता है कि क्षत्रिय को पढ़ने का अधिकार पढ़ाने का नहीं है। वैश्य को टैक्स देने का अधिकार है, टैक्स टैक्स जो जो कलेक्ट करना वो नहीं है। शूद्र को तीनों वर्णों की सेवा करने का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी समाज के अंदर कुछ सामाजिक योद्धा थे, राजा राममोहन राय जैसे, उन्होंने सबके पक्ष में आवाज उठाई, सारे देश की आवाज बनी। लेकिन सब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद देश ने बहुत तरक्की की, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आने वाला जो समय होगा वो भारत का और एशिया कॉन्टिनेंट का है, क्योंकि अब शिफ्टिंग है जो मार्केट की, जो बाजार की, जो प्रोडक्शन की, वो एशिया में ज़्यादा है। वो चाइना ने बता दिया, भारत ने भी, ठीक है। तो बेटा printing press थी। इसमें फिर एक बात और थी, एक मिनट बच्चों, पांडुलिपि, मैनुस्क्रिप्ट, ये ये था कि भी जो लेखक है, राइटर है, उसकी मूल कृति, मूल कृति। अब ये बड़ी नाजुक होती थी, ये बड़ी कॉस्टली होती है, एक बार लिख दी तो बस खत्म, उसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल था। printing press आ गई तो वो कर दिया, बार बार निकालते रहो। हाँ, तो पांडुलिपि काफी नाजुक थी, काफी कॉस्टली पड़ती थी, बहुत देर में लिखी जाती थी राइटर के द्वारा, या दूसरा कोई लेखक था वो लिखता था तो काफी समय लगता था। इस प्रकार printing press आने के बाद सारी जो बातें झंझटें थी वो खत्म हो गई और एक ज्ञान का जो प्रकाश है वो दुनिया में फैला। महिला है, मजदूर है, दबा कुचला समाज है, कोई भी है उनके, तो अपनी आवाज पहुंचाई। जो भी सामाजिक योद्धा थे, चाहे राजा राममोहन राय हो, चाहे डॉक्टर बी आर अंबेडकर हो, चाहे डॉक्टर कार्वे हो, ठीक है। तो सिंपल सा था बेटा, जो सिम बिल्कुल और कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। सभी का धन्यवाद।